दोस्तों चेननाई को हरा कर RCB प्ले आफ में पहुँची तो मुकाबले के बाद जब विराट कोहली की पत्नी अनुश्का शर्मा ने अपने पती का चरण छू कर भारतिय संस्कृत का इतना अद्भुत नमूना पेश किया तो पूरी दुनिया उन्हें सलाम करने पर मजबूर हो गई जी हाँ दोस्तों RCB और चेननाई के बीच खेले गए रोमान्चक मुकाबले में RCB ने चेननाई को हरा कर प्ले आफ में क्वालिफाई कर लिया आपको बता दे कि RCB की टीम शुरुआत के 6 मैच हार गई थी और सभी ने इस टीम को पहले ही प्ले आफ से बाहर मान लि जीद कर RCB ने जिस तरह से कमबैक किया है उसने सभी को हैरान कर दिया पांच बार की चेंपियन टीम चेननाई को हरा कर RCB की टीम ने जब प्ले आफ में क्वालिफाई किया तो विराट कोहली खुसी के मारे रो पड़े क्योंकि इसके लिए विराट ने इस सीजन अपना पूर्ण योगदान दिया है वहीं दोस्तों RCB के प्ले आफ में क्वालिफाई करने के बाद विराट कोहली की पत्नी अनुश्का शर्मा बधाई देने कोहली के पास जाती है और फिर उन्होंने तुरंत विराट कोहली के पैर चुलिये ये नजारा देख कर तो स्टेडियम में बैठे दर्शक हैरान रह गए लेकिन दोस्तों जिस तरह से RCB ने कमबैक किया है क्या उसको देखते हुए RCB इस साल चैंपियन बन पाएगी या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताएं